सम्मानित मंच, सभी को मेरा नमस्कार, सलाम, राम राम। आज हम इस सभा का मकसद जानते हैं, जिस तरीके से हमारे देश का प्यारा संविधान और हमारा लोकतंत्र खतरे में है, हम सबको एक अलग जंग लड़नी है, हम सबको एकजुट होकर प्रतिबद्ध होना है, हमारे देश के संविधान को बचाना है। जिस तरीके से हमारा लोकतंत्र आखिरी साँसें ले रहा है, उसी इस सरकार के चलते हमें अपने लोकतंत्र को बचाना है। ये लोग नहीं चाहते कि हम लोग सुख चैन से रहें, सारे भाई प्यार से रहें। हम लोगों को जाति के नाम पे, धर्म पे नाम पे बांटकर सत्ता हथियाने का इन लोगों का काम है। ना शिक्षा की बात करते हैं, ना रोजगार की बात करते हैं, ना विकास की बात करते हैं। ऐसे लोगों से हमें अपने देश को भी बचाना है। और भाई ललित यादव जी हमारे बीच के हैं, हमारे जैसे हैं, बहुत सालों से मैं इनका दोस्त हूँ, जानकार हूँ, बहुत अच्छी छवि और मददगार नेता के रूप में हम हमारे बीच में विधायक भी हैं। पार्टी के आला कमान ने उनको हमारा कैंडिडेट बनाया है, उम्मीदवार बनाया है। मुझे पूरी उम्मीद है, आशा है कि वो हमारे लिए लड़ेंगे। हम सभी भाइयों को एकजुट होके भाई ललित यादव का साथ देना है। और जो लोग दिशाहीन नेता जिनको मैं बोलूं, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट है, मेरी नज़र में वो दिशाहीन नेता है। कभी तो कहता है भिवानी से लड़ूँगा, कभी कहता है ना लड़ूं राज्यसभा से चला जाऊँगा, फिर सोचते हैं अलवर से लड़ लूँ। जो अपना चुनाव क्षेत्र नहीं डिसाइड कर सकता, ऐसी दिशा, ऐसे दिशाहीन नेताओं से हमें अपने अलवर को बचाना है। हमारा अलवर क्षेत्र विकास से पूरी तरीके से दस सालों से वंचित है। ऐसे लोगों से हमें अपने क्षेत्र को बचाना है। हमें जाति पाति सब कुछ भूल के कैंडिडेट का नाम भी भले ही किसी को दिक्कत हो, ये लड़ाई बहुत उच्च लेवल की है। हमारे देश की आन बान शान और हमारे देश के भविष्य, हमारे बच्चों के भविष्य, हमारे भविष्य की लड़ाई है। हम सबको मिलकर इस लड़ाई को लड़ना है और भाई ललित यादव जी को यहाँ भारी बहुमतों से जिता के देश की सबसे बड़ी पंचायत में भेजना है। कुछ लोग विचलित हो जाते हैं कि कौन, मैं इतना यकीन दिला सकता हूँ, रोज घर घर जा रहे हैं, रोज हर गांव में जा रहे हैं, सभाएं हो रही हैं। जिस तरीके का बड़ा जन समर्थन भाई ललित यादव जी को मिल रहा है, मेरे ख्याल से ढाई से तीन लाख वोटों से भाई ललित यादव जी यहाँ से जीत कर जाएंगे। आप सभी के साथ और सहयोग की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
आज इस मौके पे आप और हम सबको यह सोचना है, विचारना है कि आज देश किस दिशा में जा रहा है और ये इस, इस समय हमको क्या निर्णय करना है। हमको कांग्रेस पार्टी का वोट किस लिए देना है, लोगों के बीच में जाए और इन सब बातों पर हमको चर्चा करनी है। लोकतंत्र खतरे में, इसलिए हमें कांग्रेस पार्टी का वोट देना है। हमारा संविधान खतरे में, इसलिए कांग्रेस पार्टी का वोट देना है। भारतीय जनता पार्टी 10 साल तक सत्ता में रही और 10 साल तक यहां से सांसद हमने चुन के भेजे, जिन्होंने अलवर जिले की जनता के बारे में नहीं सोचा और विकास का कोई एक सिंगल काम नहीं कराया, इसलिए हमको वोट देना है। कांग्रेस पार्टी की सरकार ने 5 साल में राजस्थान में ऐतिहासिक काम कराए, इसलिए कांग्रेस पार्टी को हमको वोट देना है। इन सब बातों को लेकर जनता के बीच में हम जाए और जनता से पूछे, जनता को समझाए, जनता को बताए कि भाई अलवर जिले में कोई भी एक सिंगल काम किया हो, कोई भी भाई हाथ खड़ा करके बता दे। एक सिंगल काम पूछ रहा हूं मैं। एयरपोर्ट यहां से जा रहा था तो कहां थे ये हमारे सांसद महोदय, ये हमारे जो प्रत्याशी है जो 12 साल से सांसद है, 5 साल इस कैबिनेट भारत की सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं। जब कोट कासिम का एयरपोर्ट जा रहा था तो ये कहां थे? जब हमारे यहाँ पर मेट्रो ट्रेन जो सैंक्शन हुई थी अलवर नीमराना तक, वो ट्रेन जा रही थी, मेट्रो ट्रेन यहाँ से हमारे कैंसिल हो गई, वो चली गई, तो ये कहाँ थे? हमारे यहाँ पर बुलेट ट्रेन प्रस्तावित थी, वो नहीं आई, तो ये कहाँ थे? कोई सैनिक स्कूल खोला हो, कोई ईएसआई हॉस्पिटल खोला हो, बगल में चिरंजीवी जी भाई के यहाँ पर रेवाड़ी में एम्स स्कूल गया, कोई इस तरह का काम लेकर आए हो तो इनको वोट मांगने का हक है। किस आधार पे वोट मांगना चाह रहे, मांगने आ रहे? हर बार कैंडिडेट नया भेज देते हैं, पिछले वाले चले गए, किसा बुजुर्ग थे, नया भेजा, ये बाबा जी ठीक काम करेगा, बाबा जी आया 5 साल निकाल गया, अब फिर नया भेज दिया कि भाई ये वाला ठीक करेगा। अरे भाई जनता के यहाँ हमारा अलवर जिला ही मिल रहा है कि आपको प्रैक्टिकल करने के लिए। आप लोगों को अलवर की जनता नकार चुकी है। अब की बार मन बना लिया है पूरा अलवर की जनता ने तय कर लिया है कि हम अपने बीच के हमारे अपने भाई को ललित यादव को यहां से चुनाव जिता के भेजेंगे। और पूरे अलवर में आप किसी भी तरीके से समीकरण लगा लो, जातीय समीकरण हमारे पक्ष में है, क्षेत्र वाइज लगाएंगे तो विधानसभा वाइज समीकरण हमारे पक्ष में है। ऐतिहासिक जीत आपकी होने जा रही है, पर हमको सबको चुनाव तक मेहनत करने की आवश्यकता है। बीजेपी के लोग प्रोपगंडा चलाएंगे, भाई मैं भी बहुत दिन रहा हूं, बहुत दिन रहा हूं, मुझे पता है उनकी आदत का। चुनाव तक बहुत सारी अफवाहें फैलाएंगे, प्रोपगंडा फैलाएंगे, पर हमको उनकी बातों में नहीं आना है। मैं चिरंजीवी भाई से एक बात का निवेदन करना चाहूंगा। चिरंजीवी भाई, ये अपने को यहां से ले जाओ, नहीं तो जनता जूते भी मार देगी, कोई बड़ी बात नहीं है, अलवर की जनता ने तय कर रखा है। आप आ रहे हो, आपका स्वागत है, आपका अभिनंदन है, रिश्तेदारी है, नातेदारी है, आपका पूरा मान सम्मान है, पर जब कोई किसी के हक पे आता है तो दर्द तो अंदर से होता है। अलवर की जनता को दर्द है जब हमारे हक पे कोई दूसरा बाहर का आदमी आके यहाँ राजनीति करना चाह रहा है। तो मैं निवेदन करता हूं, आप सब लोग 19 तारीख तक सब ललित यादव बनके कैंडिडेट बनकर आप सब लोग मेहनत करें और चुनाव के लिए जी जान सब लोग जी जान से लग जाए, जुट जाए। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि तिजारा में हमारी पूरी टीम, इमरान भाई, दुर्रू मियाँ जी, हम सब लोग लग रहे हैं। तिजारा से ऐतिहासिक जीत होगी जो आज तक नहीं हुई। कांग्रेस पार्टी ऐतिहासिक जीत दर तिजारा से कराएगी, ऐसा मैं आप सबको आश्वासन देता हूं। हम सब लोग मेहनत कर रहे हैं, आप भी करें और हम सब लोग मिलकर आने वाली 19 तारीख को ज्यादा से ज्यादा वोट कांग्रेस पक्ष में डलवाए, यही आप सबसे अपील करता हूं। जय हिंद, राम राम साहब।
और सामने विराजे ने सारा का सारा, बाबान सु लेर के ने भायान तक, सब उनको चरणों में प्रणाम करता हूं मैं। ये मंच पे आपने चढ़ाया ना, जो आपकी ताकत है, जो मंच पे बैठा है, और आप में वो ताकत है कि आप मंच पे से हमको नीचे भी उतार सको भाई। सबसे बड़ी ताकत आपके पास में, आपको कद सबन से बड़ो है। अभी आपने सारे भाषण सुन लिए, मैं तो थोड़ा सा कहूंगा कि अभी उद्बोधन में आया था, देवनारायण भगवान की भी जय बोल रहे थे, और इस क्षेत्र में अपने आप को कृष्ण भगवान के वंशज भी कहते हैं। कृष्ण भगवान के वंशज और यहाँ अलवर जिले के गांधी जी जब मंच पे बैठे हो तो भाई कसर का ही रह जाए। अगर तीनों मिलके चुनाव लड़ोगे तो ललित भैया, जो मैं तो ये कहूंगा कि होने वाले सांसद ललित भैया और किसी ये तीनों एक साथ लग जाएंगे ना तो कैसा भी भंवर में सु नाव पार निकाल देगा और हमें आदिवासी केवट को काम हम कर देंगे।